प्राइफेट उनिवस्टीज जादातर मुनाफे के लिए ही, सिर्फ पैसा कमाने के लिए ही आपके अडमिशन्स लेती हैं और बाद में आपको बहुत तरागी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है जातर private universities में admissions चलते ही रहते हैं मतलब 365 दिन वो admission लेते रहते हैं तो क्या ऐसा private universities कर सकती हैं? दोस्तो हर साल हाला की बहुत सारे ऐसे students जो PhD में अपने आपको enroll कराते हैं master's अपनी complete करने के बाद उनके पास बहुत सारे options होते हैं सवाल जो बहुत जादा आप हमसे पूछ रहे थे कि private university से PhD करें तो क्या problems हमारे सामने आ सकती हैं? या फिर क्या benefits हो सकते हैं अगर हम private university से PhD करना चाहते हैं? दोस्तो PhD करना चाहते हो और PhD आप complete कर लोगे ये दो अलग-अलग बाते हैं आप इन दोने को एक मत समझें private universities जादा तर मुनाफे के लिए ही सिर्फ पैसा कमाने के लिए ही आपके admissions लेती हैं और बाद में आपको बहुत तरह की problems का सामना करना पड़ता है admission लेना एक अलग चीज है और अपने PhD को complete कर लेना एक अलग चीज है मैं आज बहुत कुछ बताऊंगा private universities के बारे में और मेरा ये मानना है कि इस वीडियो के बाद में जितने वी तरह के सवाल आपके दिल में है कि आपको private university से PhD करनी चाहिए या नहीं merits और demerits दोनों पर आज हम बात करेंगे अपने इस वीडियो में ज़्यादा कुछ जानने के लिए दोस्तों बने रहे हैं इस वीडियो के साथ नमस्का दोस्तों स्वागत करता हूँ आप सभी का अपने इस YouTube चैनल पर जिसका नाम है University India मेरा नाम है विरेंदे वर्मा जैसा कि आप सभी जानते हैं अपने इस वीडियो को देख रहा है आप PhD के बारे में कोई भी जानकरी चाते हैं एडमिशन लेना चाते हैं या फिर जानना चाते हैं किसी भी University के बारे में या Best University के बारे में और जब भी आप हमें WhatsApp करते हैं तो याद रहे कि 5 चीज़े हमें जरूर लिखकर बेजें एक ही Message में सबसे पहले अपना नाम लिखें आप कहां से हैं ये भी लिखें Masters में कितने % आपके Marks आए हैं और PhD की subject में आप करना चाते हैं साथ में ही अपना phone number mention जरूर करें ये 5 चीज़े आप अगर हम बेजेंगे तो हम easily आपको बता पाएंगे आपके best university के बारे में किस university में आप admission लेना चाहते हैं उसके बारे में भी आपको बताएंगे और साथ ही आपके सभी तरह के सवालों के जवाब भी आपको मिलेंगे और आपके admission लेने में हम आपकी मदद बिल्कुल कर सकते हैं तो पिएचडी करना बहुत सारे students का अर्मान होता है कि वो पिएचडी complete करें और अपने नाम के आगे doctor लगाए doctor prefix लग जाता है नाम के आगे जब कोई PhD complete कर लेता है बट यहां पर बहुत सारी problems खड़ी होती है जब आप private university के तरफ रुख करते हैं और आपको private university के तरफ रुख करना पड़ता है आप चाते नहीं हो क्योंकि जातर students का government universities में नाम आता ही नहीं है और या फिर जो उनकी lengthy proceeding है या फिर थोड़ा toughness जो होती है PhD complete करने में उन चीजों से आप बच्चते हैं या फिर आप उतने brilliant student नहीं होते हैं इन्हीं चीजों का फाइदा उठाती है private universities private universities से आप अगर admission नहीं चाते हैं कुछ बातों का आपको विशेश रूप से ध्यान रखना चाहिए सबसे पहली बात तो आप यह समझे दोस्तों कि fees में तो difference होता ही है आप private universities से करोगए fees ज़ादा होती है और ज़ादा क्या बहुत ज़ादा fees भी होती है कई सारी private universities की बट आपका budget start होना चाहिए कम से कम धाइलाक रुपे से तीन साल की complete course की में fees आपको बता रहा हूँ धाइलाक इसको आप एक minimum fees मान सकते हैं complete PhD की जो पूरे course का एक duration मनता है उस complete course की fees धाइलाक minimum होगी यह बढ़ सकती है as per the streams आप योगा में करना चाहे फार्मसुटिकल में करना चाहे लौ में करना चाहे education में करना चाहे या फिर technical किसी भी subject में आप करना चाहे उसकी fees अलग-अलग हो सकती है variations हो सकती है दोस्तों आप अगर आई है पहली बार हमारे चैनल पर पहली बार देख रहे हैं आप हमारी इस वीडियो को मैं आपसे request करना चाहूँगा हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें साथ में लगा बेल आइकन जरूर दमा दे ताकि इसी तरह की education videos आप तक पहुँच सके सबसे पहले और आपके हर तरह के doubt जो private universities को लेकर होते हैं योगि हम videos लेकर आते हैं private universities पर ही और आपको aware करने की कोशिश करते हैं दोस्तों हमारे पास हाला की बहुत सारे students के comment आते हैं वर पूछते हैं कि सर पी-च्डी में admission लेना है इस university में admission ले या ना ले ये university कैसी है या फिर हम उन्हें कोई अच्छी एक private university recommend करें जहां से वो PhD कर सकते हैं दोस्तों से recommendation से कुछ नहीं होगा सिर्फ बताने से कुछ नहीं होगा क्योंकि PhD को complete करने के लिए तीन साल की आपको मदद चाहिए आपको helping hand चाहिए होता है और तीन साल तक के लिए जो भी कोई आपको service देगा वो अपना एक service charge करेगा तो आपका जो भी कोई consultant जिसके दोरा आप admission लेते हैं बहतर होगा क्योंकि वो उस university को बहतर तरीके से जानता है सीधा आप चाहें खुद अपने आप कुछ कर ले तो university शुरू में आप से बहुत अच्छे से बात करेगी बहुत अच्छे से admission भी लेंगे क्योंकि इनका admission लेने का process जितना आसान है PhD कंप्लीट करना उतना ही आपके लिए tough हो जाएगा बैतर है कि आपके साथ में कोई helping hand हो दोस्तों यह आपने अक्सर देखा होगा कि जातर private universities में admissions चलते ही रहते हैं मतलब 365 दिन वो admission लेते रहते हैं तो क्या ऐसा private universities कर सकती हैं दोस्तों देखा जाए तो सभी private universities के पास limited seats होती हैं पर यह admission लेते हैं बहुत ज़ादा आप कुछ इस तरह आप समझेए कि माल लिजे किसी भी university ने 1000 total admission लिए PhD में जब भी इन्होंने अपना entrance गंडट करवाया हाला कि उतने guiding के पास होते नहीं है अब आपने admission ले लिया तो admission करने के बाद पहले ही साल में काफी सारे students drop out हो जाते हैं मतलब कि वो अब PhD को continue करना नहीं चाहते या वो कर नहीं पा रहे हैं पहले साल में काफी सा drop out हो जाते हैं second year तो जो लोग course ते हैं नहीं चाहते और जो fees दे दी है वो fees इनके दूर जाती है और जितने students आगे तक पहुच पाते हैं अच्छे से research करके और आगे तक पहुचते हैं तो भी उनको easily degree award नहीं होती और अगर award का number आ भी गया convocation हो भी गया तो वहाँ से पहले तो इन लोगों को मिलती है सिर्ख provisional degree और काफी सारे students सिर्ख provisional degree के उपर ही अपने आपको depend रखते हैं और ये universities original degree जो होती है main degree जो होती है वो इनको award time से करती नहीं बहुत सारे ऐसे consultant जिन consultants के दोरा आपने admission लिया काफी consultants को तो खुद university कुछ समझती नहीं admission तो ले लिया जब तक जब तक ठीक था admission लेने के बाद में खुद consultant की ही insult करना या फिर गलत तरीके से उनकी बेजिती करना शुरू कर देते हैं student के सामने और student को क्योंकि consultant सही तरीके चला रहा होता को बना रहा होता है कि कब फीज देनी है कब नहीं और किस तरह से आप पूरी proceeding को करें और काफी सारे students अपने consultant को ही overtake करके आगे बढ़ते हैं और बाद में problem होती है उनके साथ helping hand कोई नहीं होता आप किसी भी private university से अपना PhD कर रहे हैं या फिर आप consultant है परिशानियां आपको आ रही है आप हमसे contact करें हो सकता है हम आपकी उसमें कोई मदद कर सके बढ़ सबी students को एक helping hand के जरूरत पढ़ती है तो कि PhD में बहुत सारी चीज़े होती हैं जो time time करनी होती हैं बहुत सारे updates होते हैं जो आप तक नहीं पहुच पाते हैं और सही तरह से university के बारे में detail में आपका consultant ही जानता है तो बहतर होगा कि आप उससे सब चीज़ों के information time to time लेते रहें हमेशा ही universities आपको कहेंगे कि आप अपनी पूरी payment एक साल के बाद मतलब जैसे ही डेड़ साल लगबगा आपका पोचा ये लोग चाते हैं कि आप इनकी पूरी fees इनको जमा कर दे मतलब पूरी complete course की जो fees है पूरी fees दे दे दें जब कि गलती आपको करनी नहीं चाहिए और आप में से जो भी कोई कहीं से भी PhD कर रहा है तो आपके पास अपनी payment की रसीदे होना बहुत जरूरी है और अगर आपने payment complete कर दी है तो अपनी उस university से आप अभी no dues मांगे no dues जरूर ले ले लें आप तो ये बाद में लोग fees बढ़ा देते हैं और अगर किसी consultant के दुआरा आपने admission लिया है पूरी fees आपने जमा कर दी है अब consultant से contact नहीं हो रहा है तो ये अगला रामबार जो आप पर छोड़ेंगे वो ये होगा कि आपकी fees बखाया है अगर आपके पास रसीदे होंगी तो आप इनकों दिखा सकते हो आपका consultant है consultant को सिर्फ उसके consultancy उसको दे जिसके लिए वो आपकी मदब करेगा जिसके लिए आपको help करेगा वो consultancy ही सिर्फ दें बागे सब चीजे ना दें यही जो private universities है आपकी research में इतनी सारी problems create करते हैं इतनी ज़्यादे रोड़े हटका देते हैं काफी सारे students अपने आपको पहले से ही demotivate करके और admission से पिछे हड़ जाते हैं मतलब course को complete करना चाते नहीं universities की strategy क्या होती है planning क्या होती है कि पहले साल में ही आपने admission लिया और अब आप drop out करके तो वो fees free fund की university को मिल जाती है कुछ लोग second year में जाके अपने आपको drop out करा लेते हैं वो fees भी university की अपने आप में हो जाती है जो students last तक पहुच पाते हैं वही students की list आगे जाती है और बाकिस सारी जो fees है जो waste हो गई वो यूनिवस्टी के बिलकुल एक बही खाते में free fund में चली जाती है और अगर आपका research work timely नहीं हुआ तो याद रहें जैसे ही आप next year में पहुचेंगे अगले साल तक पहुचेंगे यही universities जो private universities हैं आप पर penalty लगाएंगी और आपसे fourth year की fees भी मांगेंगे penalty के साथ तो बहतर है अपने course को अपने course work को research को timely submit कर ले timely पूरा कर ले कहीं ऐसा नहो कि आपके उपर भी वो penalty लगा दी जाए दोस्तो किसी भी private university में सभी university की बात नहीं करता कुछ अच्छी भी हो सकती है बर ज़ादतर जो private universities हैं इन सभी universities में जितना आसान admission लेना होता है उतना ही ज़ादा tough आपके लिए research को complete करना होगा इन universities में इन universities का main focus होता है सिर्फ आपसे fees लेना मुनाफ़ा हासिल करना और ज़ादा ज़ादा fees collect करना ज़ादा ज़ादा interviews conduct करवाना ज़ादा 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 जो entrance conduct करा आजाते हैं वो करवाना ताकि बहुत सारे students अपने आपको enroll करें और इनको fees मिल पाए और ऐसा भी बहुत बार देखा गया है कि time to time बार बार guide इन universities के बदलते रहते हैं और guide से भी आपको बहुत सारे problems आएगी और यहीं पर जो helping hand का काम करते हैं वही लोग consultants आपके जो होते हैं जो इन universities को भली भाती बहुत अच्छे से जानते हैं वो आपकी इन चीजों में मदद कर पाते हैं अब एक problem और आती है आपके साथ में कि जब यह university वाले आपकी बात को सुनते नहीं है तो आप कोशिश करते हैं कि क्यों ना हम register साहब से VC साहब से यह university की जो chancellor है उनको जाकर complain करें हो सकता है मेरा काम जल्दी हो जाए बट इन लोगों से मिलने का आपको appointment ही नहीं मिलेगा जैसा मैं हमेशा बोलता हूँ कि जितने भी students हैं सभी consumer की category में आते हैं अगर यह universities आपके साथ इस तरह से दादागिरी करें तो आपको इनकी complaint जरूर करनी चाहिए consumer forum में आप जाए इनकी complaint करें fee refund लेना तो आपके लिए लगभग impossible एक task हो जाएगी आप ले नहीं पाओगे और यह university आपको refund देंगी भी नहीं और मैं एक बात और आपको बता दूँ कि जितने भी उनिवस्टी प्राइवेट उनिवस्टी जितने भी UGC पर लिस्टिड हैं सिर्फ आप देख ले कोई special comment ना डला हो किसी भी उनिवस्टी से आप करते हैं UGC पर लिस्टिड है साथ में UGC ने उस उनिवस्टी को recognize किया है आप PhD कर सकते हैं 100% valid है जहां मरजी अपने documents को आप लगाईए और जहां मरजी apply कीजिए वो एक बात अलग है कि recruiter कोई कमी निकाल दे पर ऐसी universities की जो डिग्री आपने लिए हैं बिल्कुल valid होंगी valid मानी जाएंगी as per the law आप बिल्कुल एक valid students कहलाई जाएंगे उस university के जहां से आपने PSD की है और अपने नाम के आगे prefix आपने लगाया है